कई बार हम बहुत सारी रेमेडी यूज़ कर लेते हैं, ट्राई कर लेते हैं, लेकिन कोई फ़ायदा अपने स्किन पे दिखता नहीं है, तो हम निराश हो जाते हैं और होम रेमेडीज़ से ना थोड़ा दूरी बना लेते हैं और केमिकल लगाने लगते हैं। इससे हमारी स्किन और भी ख़राब हो जाती है। अगर आपके साथ भी कुछ ऐसा ही प्रॉब्लम है तो आज की रेमेडी आपके बहुत काम आने वाली है। आपकी स्किन को निखारेगी, ग्लो लाएगी, दाग धब्बे, पिगमेंटेशन और जो स्किन हमारी समय से पहले बूढ़ी होती है ना, उन सारी प्रॉब्लम को दूर करेगी। आपको क्या करना है ना दोस्तों कि आपको एक खाली बाउल में यहाँ पे ग्रीन टी लेना है। एक बहुत अच्छा एक्सफोलिएटर होता है जो हमारे स्किन पोर्स को क्लीन करता है, हमारे स्किन में जो है ब्लड फ्लो को बढ़ाता है। एक बहुत अच्छा एंटीऑक्सीडेंट है, एक बहुत अच्छा टॉनिक है आपकी स्किन के लिए और आपके स्किन में जो Anti aging इफेक्ट है वो भी लाता है। उसके बाद हम यहाँ पे ले रहे हैं लगभग एक चम्मच मुल्तानी मिट्टी, जो skin whitening के लिए बहुत अच्छा है, स्किन को निखारता है, ये स्किन में ग्लो लाता है, उसमें बहुत सारे न्यूट्रिशन होते हैं जिससे हमारी स्किन जो है वो हेल्दी होना शुरू हो जाती है। नेक्स्ट जो चीज़ हम यहाँ पे ले रहे हैं दोस्तों वो है खीरा। अब यहाँ पे क्या है ना कि आप यहाँ पे खीरा भी ले सकते हैं या फिर आप जो पोटैटो यानी कि आलू का रस है वो ले सकते हैं, या फिर आप दोनों भी ले लीजिए, वो भी अच्छा है। तो फिलहाल मैं यहाँ पे खीरा ले ली हूँ। ये skin whitening के लिए, सन टैन को दूर करने के लिए बहुत अच्छा है। तो खीरा के साथ आप यहाँ पे आलू का रस भी यूज़ कर सकते हैं या फिर इन दोनों में से कोई एक यूज़ कर लीजिए। बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है ये दोनों जो है skin whitening के लिए, डैमेज स्किन को रिपेयर करने के लिए, सन टैन को दूर करने के लिए। उसके बाद थोड़ा सा आपको यहाँ पे alovera जेल लेना है जो स्किन को बहुत ज़्यादा सॉफ्ट करता है और बहुत सारी स्किन प्रॉब्लम, चाहे वो पिंपल एक्ने की प्रॉब्लम हो, ये रेमेडी आपके बहुत काम आने वाली है। उसमें सारी चीज़ जो है वो पिंपल एक्ने, पिगमेंटेशन जैसी प्रॉब्लम को दूर करने में आपकी बहुत हेल्प करेगा। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों एक बहुत ही आसान सा skin whitening टिप्स मैं आपको देना चाहती हूँ कि अगर आप बहुत कुछ नहीं करना चाहते हैं, झंझट बहुत है ना, थोड़ा लेज़ी हो जाते हैं हम, तो थोड़ा सा आप दही से अपने चेहरे को रोज़ाना धोते रहिए, आपको कभी कोई डार्कनेस की प्रॉब्लम, दाग धब्बे की प्रॉब्लम, सनटैन की प्रॉब्लम नहीं होगी। तो ये टिप्स था जिसे आप फॉलो कर सकते हैं। रोज़ाना पैक लगाने की जरूरत नहीं है, दही से चेहरा धो लीजिए। ये देखिए मैंने इस तरह से जो मैंने फेस पैक तैयार किया था वो लगा लिया है। उसको 10 मिनट के लिए आपको छोड़ना है, उसके बाद आप इसे वॉश कर लीजिए। ट्राई ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। Thank you.